Class tenth exercise 5.2 question 8 देखते हैं क्या है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। An AP consist of 50 terms of which third term is 12 and the last term is 106. Find the 29th term. Question number 7 जैसा ही क्वेश्चन है, बट थोड़ा सा कंफ्यूज करने के लिए उसने क्या कहा है यहाँ पे कि किसी एपी के अंदर 50 टर्म्स हैं, उसकी थर्ड टर्म हमें 12 दे रखी है, लास्ट टर्म हमें 106 दे रखी है, तो हमें ट्वेंटी नाइन्थ टर्म फाइंड आउट करनी है। अब सबसे पहले देखो nth term का फॉर्मूला क्या होता है, a n equal to a plus n minus one into d. Formula जरूर राइट डाउन कर देंगे। अब यहां पे हमें फिफ्टियथ टर्म दे रखी है 106, लास्ट टर्म 106 बोली है ना, और एपी के अंदर टोटल टर्म्स कितनी है 50, तो लास्ट टर्म क्या हुई हमारी 106। तो यहां पे क्या लिखेंगे हम, fiftieth term equal to 106। और हमारी थर्ड टर्म जो दे रखी है, थर्ड टर्म वो हमें दे रखी है 12 हो गई। अब यहां पे देखो फिफ्टियथ टर्म को कैसे लिखा जाए, एन की जगह 50 पुट कर दो, a fifty equal to a plus fifty minus one into d, तो किसके इक्वल हो गई, a fifty equal to a plus forty nine d के। क्लियर है? तो यहां पे हमें fiftieth term a plus forty nine d equal to one zero six दे रखी है, इसको इक्वेशन नंबर 1 मान लेंगे। थर्ड टर्म हमें 12 दे रखी है, तो a plus two d equal to क्या हो गई 12, ये हो गई इक्वेशन नंबर 2। क्लियर हो गया है कैसे लिखी है थर्ड टर्म को, एक सब्ट्रैक्ट करके लिखते हैं। यहाँ पे फिफ्टियथ टर्म थी तो हमने इसको फोर्टी नाइन डी लिख दिया, थर्ड टर्म है तो इसको हम क्या लिख देंगे टू डी। अब इनको सिंप्लीफाई कर लेते हैं from first and second, from equation first and second. यहां पे क्या है a plus forty nine d equal to one zero six और हमें क्या दे रखा है a plus two d equal to twelve. इसको सिंप्लीफाई करते हैं, यहाँ पे ये माइनस ये माइनस ये माइनस ये कैंसिल आउट हो गया। फोर्टी नाइन डी में से टू डी गया तो हमारा क्या आ गया forty seven d equal to one zero six में से अगर मैं 12 को सब्ट्रैक्ट करूंगा तो मेरे पास क्या आ जाएगा, ये 94 आ जाएगा। तो d इक्वल टू क्या हो गया 94 डिवाइडेड बाय 47, 47 से इसको डिवाइड करेंगे तो कितना आ गया 2। तो कॉमन डिफरेंस जो है हमारा एपी के अंदर वो 2 है। अब इसको क्या करेंगे हम किसी इक्वेशन में पुट कर लेंगे, put in equation first, put in equation first, equation first में पुट करते हैं a plus forty nine d equal to one zero six, d की वैल्यू पुट करेंगे 2, तो a plus forty nine multiply two equal to one zero six और a plus forty nine multiply two करेंगे तो 98 हो गया is equal to one zero six. A यहाँ पे प्लस नाइन्टी एट है तो राइट साइड जाएगा माइनस हो जाएगा, वन जीरो सिक्स माइनस ninety eight, तो a इक्वल टू क्या आ गया 8 आ गया।
क्लियर हो गया। अब हमारे पास फर्स्ट टर्म भी आ चुकी और कॉमन डिफरेंस भी आ चुका। अब हमें कौन सी टर्म निकालनी है, कोई भी निकालनी हो इजीली हम फाइंड आउट कर सकते हैं। अब हमें ए ट्वेंटी नाइन चाहिए। ए ट्वेंटी नाइन किसके इक्वल होगी, A plus N minus one into D होता है, तो twenty nine minus one into D. तो ए ट्वेंटी नाइन इक्वल टू किसके हो गई, A plus twenty eight into D के। अब सिंप्लीफाई कर लेते हैं इसको, तो A twenty nine equal to A की वैल्यू क्या है एट प्लस में twenty eight multiply two, twenty eight की और टू की अगर मैं मल्टीप्लाई करूंगा तो फिफ्टी सिक्स हो गया, तो A twenty nine equal to eight plus fifty six. तो यहां पे A twenty nine equal to किसके हो गया, फिफ्टी सिक्स और एट क्या हो गया, सिक्सटी फोर। तो ट्वेंटी नाइन्थ टर्म हमारे पास क्या आ गई, सिक्सटी फोर, और ये हो गया आंसर। क्वेश्चन क्लियर है? चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस के लिए।